हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। सभी को करवा चौथ की बहुत बहुत बधाई। फ्रेंड्स, करवा चौथ के दिन पहले ही मैं जो मार्केट है आ गई हूँ और यहाँ से मैं ले रही हूँ मिट्टी के करवे। तो यहाँ पे मैंने दो मिट्टी के करवे लिए हैं और बहुत अच्छे जो हैं यहाँ पे करवे मिल रहे थे। यहाँ देखिए बहुत सारे हैं करवे और जो श्रृंगार होता है वो भी हैं। तो यहाँ से ही मैं श्रृंगार भी ले लूँगी माता रानी को जो चढ़ता है। और यहाँ देखिए ये जो शक्कर के करवे होते हैं चीनी के, वो भी यहाँ पे मिलते हैं। तो जो हमेशा जैसे करवे यूज़ करते हैं वैसे ही लेते हैं। तो मैं हर साल जो है मिट्टी के करवे ही लेती हूँ। तो मैंने दो करवे ले लिए हैं मिट्टी के और ये करवा माता का पोस्टर है वो यहाँ से ले रही हूँ। और जितना भी पूजा, जो पूजा में सामान होता है वो पैकिंग यहाँ पे मिलता है, तो वो सब हमने ले लिया है। और अभी मैं आ गई हूँ चूड़ियाँ लेने। तो क्या करते हैं कि जो हम माता रानी को चढ़ाते हैं तो कुछ जगह जो है पैकिंग मिलती है, यह भी था पैकिंग में जो जिसमें श्रृंगार वो चढ़ता है माता रानी को, फिर हम उस श्रृंगार को क्या करेंगे। तो ये श्रृंगार जो है मैं खुद से ही ले रही हूँ, जो अच्छी क्वालिटी का होगा तो हम भी यूज कर देंगे, साल भर के लिए रख दूँगी अपने पास। और ये कांच की चूड़ियाँ ले रही हूँ, सुहाग में कांच की चूड़ियाँ जो हैं पहनते हैं। तो यहाँ पे मैं अपने माप की ले रही हूँ। ये तो जो श्रृंगार है सब मैं माता रानी को चढ़ाऊँगी, उसके बाद साल भर के लिए मैं यूज कर दूँगी। और अभी देखिए ये भैया मुझे पहना के देख रहे हैं कि ये आपकी माप की ही चूड़ी है, इससे बड़ी मुझे चाहिए थी पर वो बोल रहे हैं कि नहीं ये अच्छी है। तो उसमें बड़ी साइज़ की जो है रेड कलर में नहीं थी, तो यहाँ पे मुझे रेड कलर में ही चाहिए था, तो इसीलिए जो है मैं रेड कलर में ले रही हूँ। और मैंने चॉइस चूड़ी ली है। तो ये श्रृंगार एक एक करके जो मेरी पसंद का है वो सब मैं ले रही हूँ। और उसके बाद आ गई हूँ मैं घर। तो ये पोशाक जो है मैं नई सिली है, हर साल जो है मैं नई सिलती हूँ। और यहाँ पे जो मेरी जेठ जी की लड़की है पूजा, वो मेरे मेहंदी लगा रही है हाथों में। अभी शाम हो रही है, तो देखिए इस तरह से मेहंदी मेरे हाथों में लगा दी है। एक हाथ की मेहंदी मैंने लगाई है, एक हाथ की पूजा ने लगाई है। तो ये पीछे की साइड इस तरह से लगाई है और यहाँ पे करवा चौथ लिख दिया है। तो जैसे हर जगह मेहंदी की यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। और अभी सुबह के साढ़े तीन बज रहे हैं, मैं उठ गई हूँ सरगी करने के लिए। अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े तीन और अभी सरगी का टाइम है। तो हमारे यहाँ क्या होता है, सरगी करके वापस हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे पहले मेहंदी के हाथ जो हैं वो साफ़ कर दूँगी और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। मैंने ब्रश वगैरह किया और स्नान मैंने नहीं किया है। कहीं जगह रिवाज होता है सरगी के टाइम स्नान करते हैं, रेडी होते हैं। तो हमारे यहाँ पहले सरगी करके वापस सो जाते हैं, उसके बाद सुबह उठ के स्नान करते हैं। तो जैसे हमारे यहाँ करते हैं मैं वैसे ही आपके साथ कर रही हूँ सैर। पूरा वीडियो देखिए हमारे यहाँ करवा चौथ कैसे करते हैं। तो मैं बना रही हूँ फेनी को जो है अच्छे से सेक दूँगी, उसके बाद खीर बना रही हूँ फेनियों की। और ये जो है फेनिया मेरे मायके से लेके आई हूँ मैं। हर साल तो मेरी सासू माँ दिया करते थे, दो साल से जो है सासू माँ है नहीं, तो मैं खुद से ही अपनी सरगी की थाली रेडी करती हूँ और अच्छे से अपने करवा चौथ का व्रत करती हूँ। तो अब की साल मैं अपने मायके गई हुई थी, तो करवे और जो सामान था वो मैं अपने मायके से ही लेके आई हूँ। सरगे का सामान जो है मेरी माँ ने मुझे दिया। तो मायके अगर हम नहीं जा सकते तो खुद से ही जो है तैयार कर सकते हैं। सरगी हमेशा सासू माँ ही दिया करती हैं और माँ भी दे सकती है, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पे मैं खीर बना रही हूँ और फेनिया हमेशा हमारे यहाँ मिलती नहीं है, तो मैं सेवैयाँ की, चावल की, किसी की भी खीर बना देती हूँ। तो यहाँ पे सुबह का टाइम है तो खीर ही जो है अच्छे से हम खा लेते हैं। दूसरा जो है मीठे में सुबह सुबह जो है हम खा नहीं सकते। तो यहाँ देखिए मैंने सरगी की थाली जो है रेडी कर दी है। मैंने एक एप्पल कट किया है, पानी का ग्लास है और चाय है और यहाँ पे खीर और काजू जो भी ड्राई फ्रूट होते हैं सूखे वो लिए थे। और ये वीडियो है शाम का, अभी शाम के चार बज रहे हैं और मैं यहाँ पे खाने की कर रही हूँ तैयारी। और दिन में मैं कोई भी वीडियो शूट नहीं किया है, मैं कहीं बाहर चली गई थी तो वहाँ मुझे बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था और बहुत लेट हो गया था, तो कोई टाइम ही नहीं मिला मुझे। और यहाँ पे मैं दाल बाटी और आलू की सब्ज़ी और जो राजस्थानी खाना होता है वो बना रही हूँ। और माता रानी के लिए जब मैं बाहर गई थी तो वहाँ से मिठाई और जो प्रसाद में चढ़ता है मठरी वगैरह वो मैं लेके आ गई थी। कभी मैं नहीं लाती हूँ तो माता रानी के लिए भोग के लिए मैं खाना अलग बनाती हूँ। तो इस बार जो है दाल बाटी और ये सब बनाया है तो चूरमा चढ़ा दूँगी माता रानी को और जो प्रसाद लेके आए हूँ बाहर से मिठाई लेके आई हूँ वो चढ़ा दूँगी। तो ऐसे जो है पूजा कर लूँगी। और यहाँ पे देखिए आलू की सब्जी मैंने रस्से वाली बनाई है। तो जो सामान किचन का जो है वो रेडी हो गया है और अभी मैं स्नान करके आ गई हूँ। तो मैंने जो है ज़्यादा टाइम नहीं लिया है। अब की बार किया है मुहूर्त साढ़े पाँच से सात बजे तक का ही है, तो जल्दी से मुझे टाइम ही नहीं मिला है बिल्कुल भी। तो यहाँ पे ये है पूजा का सामान और फटाफट जो है मैं पूजा कर दूँगी। तो यहाँ पे मेरे साथ मेरी जेठूती है, वो भी पूजा कर रही है यहाँ।
तो मैंने चार करवे लिए हैं, तो जैसे कि वो रेडी हो रही हैं तब तक कि उन करवों में मैं ही जल और ये सब भर रही हूँ। तो मैंने करवों में हमेशा की तरह कच्चा दूध और जल लिया है और हमें करवों में ऐसे खाली नहीं छोड़ना, जैसे हल्दी और थोड़े से फूल होते हैं वो करवे में ऐड कर देने होते हैं। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ पूजा। तो अगर आपको चार जने पूजा कैसे करते हैं, किसी के घर जाके पूजा कैसे करते हैं, अगर उस तरह का वीडियो चाहिए तो मैं आपके साथ अगले साल शेयर करूँगी और कमेंट करना। तो यहाँ पे हम दोनों पूजा कर रहे हैं और पूजा मेरे घर ही आई है पूजा करने के लिए करवा माँ की। तो यहाँ पे देखिए दोनों साथ में पूजा कर लेंगे और उसके बाद कथा ही जो है पूजा सुना लगी। तो यहाँ पे करो करवे जो होते हैं उन पे स्वास्तिक, वैसे तो ये सजे हुए आते हैं पर फिर भी इनके ऊपर स्वास्तिक बनाते हैं। तो कुमकुम का स्वास्तिक बना रही है पूजा। पहले मैंने जो है करवे अपने रेडी कर दिए थे और पूजा कर ली थी। तो हमारे यहाँ करवों में जल भरते हैं और जो ड्राई फ्रूट होते हैं वो भी भरते हैं। तो जल की जो है सबसे ज़्यादा जल ही ज़्यादा भरते हैं। तो हमेशा ही मैं एक ही तरह से पूजा करती हूँ, अलग-अलग नहीं करती हूँ। जैसे जिनके वहाँ रिवाज होता है वो वैसे ही करते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए पूजा जो है हम दोनों ने कर ली है और फिर मैं कथा सुनूंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूजा हमारी हो गई है और अभी मैं हाथ में जो है गेहूँ ले रही हूँ। कोई भी कथा सुने हम तो हथेली में हमें जो है कोई भी अनाज लेना चाहिए, चावल हो चाहे गेहूँ हो। तो ये इस तरह से पूजा सबको मालूम ही है, जिनको जो आजकल की पढ़ी लिखी लड़कियां हैं उन्हें नहीं मालूम है।
तो अभी हमारी कथा जो है वो पूरी हो गई है और कथा सुनने के बाद हम जो हैं करवे जो फेरते हैं वो फेर लेंगे और उसके बाद अभी हम कर रहे हैं आरती। तो इस तरह से हमने पूजा अपनी संपन्न विधि से कर ली है। और अगर आपको किसी के घर पूजा कैसे करते हैं, घर जाके बहुत सारे कमेंट आते हैं, आजकल सब ऐसे ही करते हैं, तो वो आपको वीडियो अगर चाहिए तो मुझे कमेंट ज़रूर करें। और यहाँ पे हमने थाली रेडी कर दी है। शुभ मुहूर्त में ही मैंने ये करवे जो चंद्रमा जी को अर्घ देते हैं वो थाली रेडी कर दी है। यहाँ पे देखिए तो ये रिद्धू खेल रही है। अभी हम जा रहे हैं छत के ऊपर, तो हमेशा की तरह पूजा करेंगे चंद्रमा जी की। और चंद्रमा जी की पूजा जो है पूरी विधि मैंने यहाँ पे आपके साथ की है शेयर, आप पूरा वीडियो देखना। तो सबसे पहले चार बाती वाला दीपक मैंने संजो दिया है और अभी ये छन्नी में रखूँगी और चंद्रमा जी को देख के हस्बैंड का चेहरा देखूँगी। और हस्बैंड का चेहरा देखने के बाद अभी यहाँ पे मैं कच्चा दूध और वो करवे में होता है उसका अर्क लगा दूँगी। तो ऐसे चंद्रमा जी को कुमकुम का भी अर्क लगाना है हमें, ऐसे चावल, कुमकुम, हल्दी जो भी पूजा का सामान होता है तो उसका मैंने लगा दिया है। और अभी मैं यहाँ पे दीपक की पूजा करूँगी। तो यहाँ पे मैंने जो भी प्रसाद है वो यहाँ चढ़ा दिया है और स्वास्तिक बनाऊँगी। इस तरह से दीपक पूजा भी किया करते हैं। तो जैसे हमारे यहाँ पूरी पूजा विधि है वो पूरी मैंने आपके साथ की है शेयर। देखिए तो स्वास्तिक बनाने के बाद पूरा स्वास्तिक बनाना है हमें ऐसे। ये देखिए ऊपर वाली जो डंडी है वो भी हमें बनानी होती है, ये स्वास्तिक बनाने की विधि है। तो सर पूरा स्वास्तिक जो है वो मैंने बना दिया है। और यहाँ पे जो भी रोली होती है, चावल होते हैं, सब यहाँ पे हमें चढ़ा देने हैं जो हम थाली में लेके आते हैं। तो ऐसे पूजा होती है। और तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारी करवा चौथ की पूजा की है और मैंने आपके साथ भी की है शेयर। तो अभी मैं अपना वीडियो कर रही हूँ एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.